भारत से दुश्मनी मोल लेकर श्रीलंका के सामने गिड़गिड़ा रहा मालदीव। मामला क्या है? भारत से विवाद के बीच मालदीव ने चिकित्सा निकासी के लिए श्रीलंका की मदद मांगी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। श्रीलंका ने मालदीव की मदद करने पर सहमति भी दे दी है। इससे पहले मालदीव के लोग इमरजेंसी इलाज के लिए भारत आते थे। मालदीव के नए राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के इस कदम को भारत के विरोध में देखा जा रहा है। मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने चीन से दोस्ती के लिए भारत से दुश्मनी मोल ली है। उन्होंने राष्ट्रपति बनने के बाद से भारत के विरोध में कई फैसले भी लिए हैं। इस बीच मालदीव की इस चीन समर्थक सरकार ने चिकित्सा निकासी सेवाओं में श्रीलंका से सहायता मांगी है। श्रीलंका खुद गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए भारत पर निर्भर है। मालदीव ने कहा है कि श्रीलंका को उसके देश के मरीजों को एयर एम्बुलेंस के जरिए कोलंबो में इलाज की अनुमति देनी चाहिए। इस मुद्दे पर मालदीव के परिवहन और नागरिक उड्डयन मंत्री मोहम्मद अमीन ने मंगलवार को कोलंबो में अपने श्रीलंकाई समकक्ष निमल सिरिपाला डी सिल्वा से मुलाकात भी की है। मुलाकात के बाद क्या बोले मालदीव के मंत्री? मुलाकात के बाद मोहम्मद अमीन ने social media platform X, Twitter पर कहा कि श्रीलंका मालदीव को चिकित्सा निकासी में मदद करने के लिए सहमत हो गया है। उन्होंने लिखा, हम मालदीव और श्रीलंका के बीच तत्काल आवश्यकताओं, विशेष रूप से मेड इवैक उड़ानों पर तत्काल अनुमोदन प्रक्रिया के लिए एक रूपरेखा बनाने पर सहमत हुए हैं। डी सिल्वा ने बुधवार को द हिंदू को बताया, वे मालदीव अपनी एयर एम्बुलेंस का उपयोग करेंगे। इसका उद्देश्य किसी भी आपातकालीन चिकित्सा उपचार के लिए इस चैनल को खुला और आसान रखना है, जिसकी मालदीव को श्रीलंका में आवश्यकता हो सकती है। श्रीलंका और भारत मालदीव के सबसे करीबी पड़ोसियों में से हैं। श्रीलंका से क्यों गिड़गिड़ा रहा मालदीव? मालदीव ने श्रीलंका में अपने लोगों का इलाज करने का फैसला भारत के विरोध में लिया है, लेकिन मुइज्जू सरकार का दावा है कि वह भागीदारी का विस्तार और विविधता लाने के लिए दूसरे देशों के साथ समझौते कर रही है। मोहम्मद मुइज्जू ने दिसंबर में मार्च 2024 से एक एयर एम्बुलेंस सेवा स्थापित करने की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि इससे मालदीव के मरीजों को थाईलैंड तक यात्रा करने में मदद कर सकती है। मालदीव में त्वरित चिकित्सा निकासी की आवश्यकता जनवरी की शुरुआत में तब महसूस की गई जब एक बच्चे की इलाज के अभाव में मौत हो गई थी। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।